कॉम्पटेटिव श्टेडी सरकिल में मैं संतोस्याद अब आपका स्वागत करता हूँ आज से अपन चर्चा करेंगे परियावरन की और परियावरन में अपन बात करेंगे MP वर्ग 3 की जो परियावरन है आठ यूनिट इसमें आपकी दीगी तो आठ यूनिट में से अपन एक एक यूनिट पर एक रमबन तरीके से चर्चा करेंगे और आज से प्रते एक दिन आपको एक क्लास मिलेगी परियावरन की और ये सिलेवस पे आधारित होगा तो आपका NTPC का जो परियावरन है वो अलग है यहां MP वर्ग 3 की ही परियावरन पर चर्चा मैं करूँगा और जो टॉपिक वाइज आपके आठ टॉपिक दिये हैं अगर आप सिलेवस देखोगे तो आठ टोटल टॉपिक हैं आठों टॉपिक रंबद तरीके से अपन कवर करेंगे हाला कि पहले टॉपिक से मैं स्टार्ट नहीं करूआरों मैं स्टार्ट करूँगा लाष्ट टॉपिक से आठ वे से आठ वे साथ वे छट वे इस तरीके से अपन चलेंगे क्योंकि पहला topic क्योंकि समाय हो गया है पुछ लोगों ने पढ़ लिया है तो थोड़ा उतना interest नहीं आएगा तो अंतिम topic से start करेंगे अंतिम topic थोड़ा interested भी है आपका ठीक है interesting भी है तो आपन यह करेंगे कि last से अपन start करते हैं और लाज़ से start करते हैं अपन चलेंगे पहले topic तक daily आपको एक class मिलेगी सांदार तरीके से अपन cover करेंगे परियावरन को ठीक है तो आज पहली class है और आठवी unit आप syllabus देखोगे syllabus जब भी आप पड़ो syllabus हमेश साथ में रखा करो syllabus आप देखोगे उसमें आठवी unit है आपकी अंतरिक्ष प्रौद्योग की बहतरी unit है वहीं से अपन शुरुबात करते हैं उसको complete करेंगे फिर साथ भी unit पे चलेंगे फिर छट भी इस तरीके से अपन पूरी परियावरन को complete करेंगे daily एक class आपको मिला करेंगी परियावरन की ठीक है तो आज पहली class अपन श्टार्ट करते हैं तो चर्चा करते हैं पन पहली class हाला कि आपके olevas में अठ कि उनिट होगी फिखी ठीक है तो स्टार्ट करते हैं चर्चा करने बेंगे कि आपके कि अंतरिक्ष विञ्यान शुरु पूरा complete त्षृ अंतरिक्त की होगा आपका लिखा होगा है अब अंतरिक्ष विख्यान के अगर अपन बात करें तो पूरा complete topic है आज से अपन इसकी class शुरू कर रहे हैं तो एक-एक से अपन topic को complete करेंगे देखते हैं कितनी class में cover होगा ज्यादा लंबी भी class में नहीं रखूंगा क्योंकि इसमें फिर थोड़ी दिक्कत आती है बढ़ने में ज्यादा बोरियसी लगते हैं कि बहुत ज्यादा लंबी class हो गई है तो एक limited ही class रखेंगे लेकिन complete अपन करते जाएंगे यहां से अपन series start करेंगे ज्यादा समय भी नहीं लूँगा बीच में का दो class long भी आपकी रखी जाएंगी ताकि आपका syllabus भी जल्द से जल्द complete हो जाए ठीक है तो अंत्रिक्ष विज्यान के बारे में अगर हम चर्चा करेंगे तो देखो अंत्रिक्ष विज्यान की शुरुवात नाइंटी 45 उननीस तो पैतालिस की अगर हम बात करें तो उननीस तो पैतालिस में एक वैज्यानिक थे आर्थर सी क्लाइट आर्थर सी क्लाइट आर्थर सी क्लाइट की बात करें तो यह व्रिटैन के वैज्यानिक थे बुटेन के विख्यानिक थे आर्थरसी फ्लाल इन्हों ने एक उपन्यास लिखा था तो आर्थरसी फ्लाल ने एक उपन्यास लिखा इस उपन्यास में ने सबसे पहले चछा की थी की उपग्रह के माध्यां से रेडियो संकेतों के संप्रेशन का सिध्धान देखो यहां अगर अगर अपन चर्चा करें आर्थर सिख्लार की तो यह व्रिटैन के वैज्ञानिक थे तो व्रिटैन के वैज्ञानिक थे इन्होंने एक उपन्यास ही था और इस उपन्यास में देखो इस उपन्यास की अगर अपन बात करें तो उपग्रय की माध्यम से रेवियो संकेतों के संप्रेशित का सिध्धान्त दिया था आथर सीकला तो विटेन के वैज्ञानिक थे ठीक है तो वैज्ञानिक लेखग भी आप इनको कह सकते हो जुदि उन्होंने उपन्यास में क्या किया था एक सिध्धान्त किया था लेकिन उस समय किसी ने भी इनके सिध्धान्त को माननता नहीं दी और सभी लोगों ने इनको क् कल्पना जगत का वैज्ञानिक के नाम से जाने में सभी ने इनको बोला कि कल्पना जगत के वैज्ञानिक था तो खल्पना जगत के वैज्ञानिक के नाम से इनको बुलाया लिया किसी ने भी इनकी बात नहीं मानी क्योंकि इन्होंने जो बात की थी नाइंटी फोटी फाय कहीं पे भी इस तरीके की जो वैग्यानिक थे और किसी वैग्यानिक ने इस तरीके की सोच को नहीं दिखाया था, कोई और वैग्यानिक इस तरीके की सोच को लेके सामने नहीं आया था, तो सबसे पहले यहीं से इंत्रिक्ष वैज्ञान की नीव मानी जाती है क्योंकि सबसे पहले आर्थर्शी क्लार्ग थे इन्हों ने एक उपन्यास में सिध्धान्त दे दिया था कि उपग्राय के माध्याम से रेडियो संपेतों को संप्रेशित किया जा सकता है तो यहां से एक शुरुवाद मानी जाती है आर्थर्शी क्लार्ग से इन्हों का जो पन्यास था उसमें इन्होंने बताया था कि किस प्रकार उपग्रेगे माध्याम से हम रेडियो संपेतों को संप्रेशित कर सकते हैं तो कल्कना जगत के वैज्ञानिक बोला गया इनको लेकिन आगे चलके इनका जो सिध्धान्त था उसको माननेता मिली तो यहाँ पे सुरुवात 1945 से मानी जाती है इसके आगे अपन चर्चा करते हैं देखो 1945 में तो यहाँ पे इन्होंने के वाल एक सिध्धान दिया जिसको माननेता नहीं मिली लेकिन आगे चलके बहुत ही महत्वूण है याद रखना देखो यहाँ पे लिख लेते हैं इस पूतनिक फश्ट इस पूतनिक फश्ट का नाम सभी लोगों ने सुना होगा यह अंतरिक शियान था एक अंतरिक्षियान था इस पूतनिक फश्ट नाम का अंतरिक्षियान था ये किस देश में बनाया था इस देश के बारे में अगर अपने बात करें तो ये बनाया था सोवियत संग्णी तो सोवियत संग्णी ने इस पूतनिक फश्ट नाम का अंतरिक्षियान बनाया और ये जो यान बनाया गया था ये बनाया गया था इस देश के बारे में बात करें तो सोवियत संग्णी संगों कुछ लोग सोवियत संग रूस के नाम से जानते हैं लेकि नहीं उस समय ये सोवियत संग ही था अब बाद में अलग हो गया है क्योंकि रूस का प्रभुत रहा है इसका ये पंदरा गणराज्यों का पूरा समु कहलाता था क्या आपका सोवियत संग ये लगभग तो सोवियत संगी बात करें तो इस पूतिक फश्ट नाम का जो अंत्रिक्षयान था सबसे पहले ये बहुत ही फेमस question बहुत ही famous question है यहां से question पूछा जा सकता है स्पूतनिक first से कि अंतरिक्ष में सबसे पहले भेजा गया अंतरिक्ष यान कौन सा था इस पूतनिक first तो सफलता पुर्वत प्रचेपित किया गया था अंतरिक्ष में कौन सा अंतरिक्ष यान था इस पूतनिक फष्ट कौन से देश का था सोवियत संग का था तो सोवियत संग में इस पूतनिक फष्ट नाम का जो अंतरिक्षियान था ये अंतरिक्ष में भेजा यहां से शुरुवात हो गई यहां से फिर अलग-अलग देशों ने सोचना श्टार्ट किया क्योंकि जब रूस ऐस पूंच को चुक आथा तो अलग अलग देशों ने यहां से फिर एक तरीके से होड लग जाती है उपक्षाट से स्टार्वे कहार से एक चोटे आकार का था अगर इसके आकार की बात करें तो पर ड़े सकते हैं यह स्टार्व मेरा बॉसे थै बॉल, तो वॉस्के गॉल क्या करता था, इस पूतनिक फष्ट किस देश में भेजा था, सोवियत संग में, तो सबसे पहले अंतरिक्ष में जाने वाला अंतरिक्ष यान कौन सा था, इस पूतनिक फष्ट था, ठीक है, यह सबसे पहले भेजा गया अंतरिक्ष में, जो अंतरि संग के नाम से ही जाना जाता था हूं समय तो शोवियत संग ने भेजा ठीक इस पूतनिक फष्ट था नाइंटी-विटि सेवन में तो अंतरिक्ष में भेजा गया पहला अंतरिक्षियान था इस पूतनिक फष्ट यह वास के आता है था एक लियर ओगई बात तो देखो यहां आप एक अंतरिक्ष्यान भेजा गया कहाँ पर अंतरिक्ष में कौन सा इस्पूतनिक फर्ष्ट नाइंटी फिप्टी सेवर में यहीं से शुरुवात होती है अंतरिक्ष्यानों की तो इसके बार रूज सोव्यत संग नहीं अगर मैं यहाँ पर बात करो यहाँ पर देख रहत अप्षूम्बर फिशोने मैं था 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 यह नॉम्बर फिशोने में दॉन आमने लगभग लगभग स्पुतिनिक फ़स्ट और स्पूतिनिक सेकें और केवल और जादा नंतर नहीं था एक महिने का उतर था ठीक है तो इस पुटनि दुटिय तो यह भी भेजा गया था सोवियत संग के द्वारा चीख है तो यह भी सोवियत संग ने भीजा था इस पूतनिक दुट्य था 1957 में भेजा लिया देखो इस पूतनिक फश्ट को सफलता पूरवग भेज चुका था सोवियत संग उसके बाद सोवियत संग ने यहां पर एक एकस्पेरिमेंट किया यहां पर एक जानवर को भेजा यहां एक जानवर को भेजा तो question यह आ जाता है कि अंतरिक्ष में सबसे पहले कौन गया था तो अंतर तो इस पूतनिक दुट्टी नाम के अंत्रिक्ष यान से 1957 में एक जानवर सबसे पहले अंत्रिक्ष की आत्रा करने गया था, उसका नाम पूंचिलिया जाता है, तो उसका नाम यहां पे पहलिक लेते हैं, उस जानपर का नाम क्या था? लाइका लाइका इसका नाम था और लाइका क्या थी एक कुटिया थी तो लाइका नाम की कुटिया को और सोबियत संग ने इस पूतनिक दुप्तिय नाम के अंत्रिक्षियान से अंत्रिक्ष में भेजा तो सबसे पहले पुटियाने अंतरिक्स की आतरा की जिसका नाम क्या था लाइक लेकिन अंतरिक्स की अगर हम बात करैं कि ये कुछ ही समय में देखो अत्याधिक ताप और उसमा अत्याधिक ताप और उसमा के कारण अत्यादिक ताप और उस्मा के कारणी जो लाईक अनाम की कुटिया थी ये कुछ ही समय में इसकी मौत हो गई तो लाईक अनाम की कुटिया सरवाइब भी नहीं कर पाई अंत्रेक्ष में तो लाईक ताप और उस्मा यानि बहुत जादा टेंप्रेचर और उस्मा के कारणी उस कुटिया थी अन्त्रेक्ष में जाते ही कुछ ही समय में इसकी मिठ़्ी हो जाती है लेकूं यहांसे कोशिन बन जाता है कि अंत्रिक्ष में पहली बार जानवर गया था उसका नाम क्या है तो लाइका उसका नाम है क्या था यह एक पुतिया थी लाइका किस अंत्रिक्ष यान से इसको भेजा गया इस पूतनिक दुटिये और इस पूतनिक दुटिये के अगर बात करें तो कौन से देश ने इसको भ कर रहे थी तो यहां पर चर्चा कर रहे थी नाइंटी खुर्टी फाइग में एक अपन विज्यानिक लेख़ कह सकते हैं आर्थर सी ख्लार्ग थे कहां से संबंदित थे व्यृतैन से इन्होंने उपन्यास रिखा उसमें इन्होंने बताया कि उपग्रह के माध्यम से हम रेड सबसे पहले 1957 तो सबसे पहला अंत्रिक्षियान जो अंत्रिक्षियान में सफलता पूरुवक भेजा गया वो है स्पूतनिक फश्ट वर याद रखना किसने भेजा सूवियत संग ने वास्केक वाल के आकार का था उसके बाद भेजा गया क्या स्पूतनिक दुट्टिये 1957 में दौनों में लगमक एक महीने का अंतर था वेजने में इसके द्वारा लाइव का नाम की पुटिया को भेजा गया ठीक है जिसकी कुछ ही समय में अंत्रिक्ष में जाने के बाद मौत हो जाती है कि वहां पर टेंपरेचर जो है बहुत ज्यादा होता है उसमा भी बहुत ज्य देखो इसके बाद कहानी शुरू होती है ना साथी ना सा का नाम सभी लोगों ने सुना होगा कहा कि अंत्रिक्ष एजन्सी है यह अमेरिका की तो यहां से दो तिंग कोश्चन बनते हैं उपर चर्चा कर लेता है पहले तो यह है कहा कि अंत्रिक्ष एजन्सी अमेरिका की अमेरिका की अंत्रिक चैनल सी है और यहां पर ने कोई बात यान रखना अगर कोशिन कभी में आता है विस्टु की सबसे बड़ी तो विस्टु की सबसे बड़ी अंत्रिक चैनल सी है नासा ठीक है इसका फुलपाम ही पूछ लिया जाता है फुलपाम इसका पूछा जाता है आप से नेशनल एरोनोल्टिक्स स्पेश एड्मिनिस्ट्रेशन तो याद रखना नेशनल एरोनोल्टिक्स स्पेश एड्मिनिस्ट्रेशन इसका फुलपाम है अमेर्का की एजेंसिये बनी कप थी काफी फेमस है नाइन्टी फिप्टी एट में इसका गठन कब हुआ था तो यहाँ पे लिक देते हैं इसका जो गठन है यह हुआ था नाइन्टी फिप्टी एट में ठीक है अगर हिंदी में इसके नाम की बात करें इसका हिंदी में इसे कहा जाता है राश्टिये, बैमान की और अंत्रिक्स प्रवंधन इसका नाम आप सुनते रहते हो इसकी सबसे बड़ी अंत्रिक्स एजनसी है, नासा कहां की है, अमेरिका की है, गठन 1958 में हुआ था, इंदी में बोलते हैं राश्टिये, बैमान की और अंत्रिक्स प्रवंधन अगर इन्हें इसके मुख्याले की बात करूगा, तो मुख्याले कहां होगा इसका यह और देख लेतने हैं, अपन मुख्याले, मुख्याले इसका वासिंगटन बी-सी बोगल में आपसे पूछलिया जाता है, बताए चारेए बात की पूछलिया जाता है, बोगल में वासिंगेटन बी-सी दिशी का competition of columbia दी का मतलब इस्टिक ओप, दी का मतलब होता है कोलम लिया, तो DC का फुल फॉर्म होता है इस्टिक ओप, कोलम लिया, गोगल में पूछ लिया जाता है, तो मुख्याल इसका वासिंग अटन DC है, इसका NASA का विस्टुकी सबसे बड़ी एंटरिक्ष एजनसी है, अगर इसके पहले है गठन 1958 में वुआ राष्टिय वैमान के और अंतरिक्ष पिरवन्दन हिंदी में इसको बोल दिया जाता है, मुख्याला है इसका वासिंग अटन DC, तो यहां से 1907 के बाद, 1959 में नासा का गठन हो गया, यह विस्टुकी सबसे बड़ी अंतरिक्ष एजनसी है, तो य कौन जादा आगे तक जा सकता है, कौन पहले 15 के बारे में बहुत सारी जान करें, एक खटा कर सकता है, तो आगे अपन देखते चलेंगी, ठीक है, तो यहां पे 9058 में किसका अगठन हो गया, नासा, तो इसको हटाते हैं, फिर आगे देखते हैं, अब इसके बाद अपन बा तो सबसे पहला कोश्चन तो यही पूछा जाता है, कि लूना मिशन बताओ किस से संबंदित हो, तो लूना मिशन आप से पूछ लिया जाता है, कि लूना मिशन किस से संबंदित होगा, तो देखो लूना मिशन सबसे पहला कोश्चन यही है, तो याद रखना यहां पे यह चंद्रमा से संबंदित है किस से तो लूना मिशन किस से संबंदित है चंद्रमा से संबंदित है अब देखो लूना मिशन के अपन बात करना है किस संबंदित है चंद्रमा से संबंदित अब ये लूना जो मिशन है ये लेके कौन आया था सोबियत संग कौन लेके आया था सोवियत संग लेके आया था तो यहां पर लिख सकते हैं सोवियत संग अब इसमें देखो सोवियत संग लूना मिशन को लेके आया था सबसे पहले हैं वहने लूना पर्ष्ट लूना पर्थम लूना पर्थम असफल यानि लूना फर्ट को चंद्रमा पर भेजने वाला था सोवियत संग लेकिन ये सफ़ल नहीं हो पाया ये मिसन इंका अस्पल रहा लूना प्रथम जो मिसन था वो अस्पल आ इसके बाद आता है लूना दुटियर लूना दुटियर तो लूना सेकेंड जो मिसन था ये सफल हुआ किसके कब हुआ ये नाइन्टी फिप्टी नाइन है तो नाइन्टी फिप्टी नाइन में लूना दुटियर चंद्रमा पर उतर में वाला चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम अंत्रिक्ष या वेरी वेरी इंपोर्टेंट बन जाता है कोशन की चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम अंत्रिक्ष यान कौन था लूना दुटियर कब नाइन्टी फिप्टी नाइन में कौन से देश का था ये ये जो मिसन था सोविय तो सोवियत संग ने पहले तो यह लूना मिशन चंद्रमा से संबन दित है, लूना प्रथम तो अस्पाल आता तो इसकी कोई चर्चा नहीं करनी है, अपन को लूना दुत्तिय यार रखना है आपको चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम अंत्रिक्षियान है, ठीक है, चंद्र अब देखो अभी अपन ने समझ लिया, अपन ने सबसे पहले देखा इस्पूतनिक फष्ट, तो केवल वो अंत्रिक्षियान ही गया था, अंत्रिक्ष में इस्पूतनिक दुत्तिय के द्वारा इक जान बर गया, चंद्रमा पर भी एक यान पहुँच गया, अभी चंद्र संग की ही अपन बात कर रें, तो सोवियत संग ने एक मिसन भेजा, बोस्तौक परत्म, तो सोवियत संग ने एक बोस्तौक परत्म, neam का एक मिसन भेजा, ये भेजा था 1961, 1961 तो वोस्तौक पर्थम यह काफी वोस्तौक पर्थम यह जो अंत्रिक्षियान है वोस्तौक पर्थम काफी महत्पूर है क्योंकि इसके द्वारा पहली बार इसी व्यक्ती ने अंत्रिक्षियात तरा थे और उनका नाम था मेजर यूरी गागरे मेजर यूरी गागरिंग बोस्तो प्रथम किस ने भेजा सोवियत संग ने 1961 में मेजर यूरी गागरिंग तो यहां से question यह बन जाता है कि पहली वार अंतरिच की आत्रा करने वाले व्यक्ति का नाम मेजर यूरी गागरिंग कौन से लेश के थे के तो उपर ही लिखा हुआ है हम लिख देता हों सोवियत संग के थे यह कौन मेजर यूरी गागरिंग अगर अगर मेजर यूरी गागरिंग की बात और तो एक पायलेट थे यह कौन थे यह पायलेट Baptist एक पाइलिट थे इन्हों ने 1961 में जब ये अंत्रिक्ष में गए तो इन्हों ने प्रत्वी की एक परिक्रमा पूरी की तो प्रत्वी की एक परिक्रमा पूरी करने वाले भी पहले विक्ति कौन थे मेजर यूरी गागरिन थे वोस्तोग पृथम से ये गए थे कौन से देश के थे सोवियत संग की क्या थे एक पाइलिट और ये सफलता पूर्वग वापस भी लोटे सफलता पूर्वग वापस लो तो सफलता पूर्वक बापस भी लोड़ने थे कौन मेजर यूरी गावने और क्या थे ये पाइलोट अंतरिक्ष मिशन के लिए जादा तर आप देखोगे मैं जिमम केसिस में आप देखोगे तो जादा तर किसको चुना जाता है पाइलोट को ही चुना जाता है यानि जिनको थोड़ा अभ्यास होता है क्योंकि पाइलोट आपको पता है प्लैन वगेरा में कि उनको पहले से इनका जो एक अभ्यास भी कह सकते हो इस तरीके से इनकी सारी चेक अप बगेरा पहले से होई रहते हैं इनको पहले से लगभी रहता है उस तरीके का ठीक है स्वा साथा पूर्वक वापस भी लोटे पृत्वी के परिक्रमा पूरी करके नाइंटी सिच्टी बन में गोस्तव नाम के गोस्तव पृत्व नाम के अंत्रिक्षियान से गए थे मेजर यूरी गागरी बाद में इनकी मृत्तियू हो जाती है यह मिग 15 मिग 50 मेग 15 जहाजक को उड़ा रहे थे तो मेग 15 जहाजक को उड़ाते हुएं इंकी मृत्तियों हो जाती है किसकी मेजर यूरी गागरी की तो पाइलट थे ये, तो सबसे पहले व्यक्ति जिन्होंने अंत्रिश की यात्रा की वो कौन थे, मेजर यूरी गागरे, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रथम व्यक्ति, लिख देता हूँ यहाँ पर प्रथम व्यक्ति, जिन्होंने अंत्रिश की यात्रा की, कौन थे वो मेजर यूरी गागरिन कौन से देश के थे सोवियत संखे थे वोस्तो पुर्थाम नाम के जहाद से गए थे ठीक है पुर्थिभी के एक परिक्रमा पूरी 961 में इंहोंने कर ली थी सफलता पूर्वा के वापस भी लोते काफी नाम भी हुआ काफी फेमस भी हुए तो यह नाम याद रखना काफी ज्यादा महत्तपूर्ण है आप लोगं के लिए ठीक है क्योंकि देखो जितने इरी परियावर करने कि आवसकता नहीं होगी तुकि मैं हर एक चीज को काफी डिटेल में लेके जाऊंगा आप तो बस कुछ नहीं करना है नोट्स बनाते चलें वीडियो देखें साथ में नोट्स बना लें और याद करते जाएं यादा समय भी नहीं लोगा जल्दी से जल्दी आपके समा सब्सक्राइब को चलो भारत किन भी करवाते हैं तहां से होनी जहागीर भावा से होनी जहागीर भावा तो डॉक्टर होमी जहागीर भावा की अगर हम बात करें तो यहां से भारत किन भी होते हैं देखो होमी जहागीर भावा पर्मानू उर्जा विभाव पर्मानू उर्जा विभाव तो पर्मानु उर्जा गुर्वाग के प्रथम अध्यक्ष थे प्रथम अध्यक्ष थे तो प्रथम अध्यक्ष थे किसके पर्मानु उर्जा गुर्वाग के कौन होमी जहांगीर भवाग तो होमी जहांगीर भवाग को अगर हम बात करें तो भारतिये पर्मानु कारिकरम के जनक भी कहा जाता है भारतिये परमाणू कारक्रम के जनक भी कहा जाता है किसको होमी जनकी ठाबा हो अगर हम देखें तो ये मुंबई महाराच से संबंदित है यानि इंका जनक बहा पे हुआ था मुंबई ठीक है तो मुंबई में इंका जनकों मुंबई महाराच से संबंदित है कौन होमी जहागीर भाबा परमाणूर्जा गवाग के प्रथम अध्यक्षवी थे भारतिये परमाणू कारक्रम के जनक के नाम से भी जाना जाता है इंको देखो अब शुरुबात कैसे हुई अंतरी शुक्यान में भारत की इन होने 1962 में 1962 में 1962 में 1962 में होमी जहागीर भाबा ने देखो परमाणूर्जा गवाग के अंतरगती एक नए गवाग का गठन किया जिसका नाम था इंको स्पार तो परमाणूर्जा गवाग के अंतरगती ये गठित था यानि इसी गवाग के अंतरगती आता था कौन इंको स्पार अब इंको स्पार का पहले तो फुल फॉम आपसे पूछा जा सकता है तो इसका फुल फॉम हम जानेंगे इंको स्पार का फुल फॉम क्या ह तो हम इसको लिख लेते हैं हिंडी में लिख देते हैं इसको जगए थोरी जादा चाहिए पड़ेगी नी तो ऐसी लिख देते हैं इंडियन नेशनल कमेटी होर स्पेस रिसर्च तो इंडियन नेशनल कमेटी फोर स्पेस रिसर्च इंडियन आई से इंडियन एन से नेशनल सीओ से कमेटी स्पेस और आज से क्या हो गया रिसर्च तो इंडियन नेशनल कमेटी फोर स्पेस रिसर्च का गठन पर्मान उर्जाब भाग के तहत जब किया गया यहीं पर्मानुचा वाग के तहती एक नई वाग का गठन किया इंडियन नेशनल कमेटी for Space Research और यह कब किया गया 1962 में किया गया इंको सपार का गठन इंडियन नेशनल कमेटी for Space Research अब एक बहुत ही फेमस नाम यहां से सामील होता है Dr. Vikram Sarabhat नाम से समझ में आ रहा होगा, शहां के होगे तो Dr. Vikram Sarabhat एहंदाबाद गुज्रात एहंदाबाद गुज्रात के रहने वाले या इनका जर्म कहा हुआ एहंदाबाद गुज्रात में हुआ डॉक्तर विक्रम सारा भाई का, तो इसको बनाया गया अध्यक्ष किसका, इंडियन नेशनल कमेटी फोर स्पेस रिसर्च, यानि इनको सपार जो बनाये गया इसका अध्यक्ष कौन बनाये गया, विक्रम सारा भाई, इसका जो अध्यक्ष था, इसका अध्यक्ष बनाया गया विक्रम सारा भाई हो देखो अगर हम इनके बारे में बात करें यहां से एक famous question अंतुरिक्ष प्रध्योगी के जनक तो अंतुरिक्ष प्रध्योगी के जनक इसे कहा जाता है डॉक्टर विक्रम सारा भी यहां से MPPSC 2000 अभी जो पेपर हुआ था 20 में तो अंतरिक्स प्रौध्योकी का जनक ये पूछा गया था कि भारत यानि अंतरिक्स प्रौध्योकी का जनक मुझे सई से आनी यह लग बोग यही कोश्चन था कि अंतरिक्स प्रौध्योकी के जनक किसे कहा जाता है डॉक्टर वि विक्त्रम सारावाई काफी फेमस नाम है क्योंकि इनको स्पार की जो गठन हुआ था सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे डॉक्तर विक्त्रम सारावाई आगे अपन और देखते हैं इसको तो अहंदाबाद गुज्राद के रहने वाले थे अब यह जो परमानों बूर्चा भु स्पेस रिसर्च डॉक्तर विक्त्रम सारावाई अंदावाद गुज्राद पहले अध्यक्ष इसके बनाएगे इसके इनको स्पार के अब देखो यहां पर एक तो इनको स्पार का गठन किया गया यहीं प्यपन देखते हैं यहां देख लेते हैं थुमबा थुमबा पूरम केरल में पढ़ता है आपका थुमबा यहां पर यहां पर इनको स्पार का गठन किया गया यहीं पर गठन किया गया थुमबा भुमध रेखिये राकेट प्रचेपन केंड 받고 तो थुमबा भुमध रेखिये राकेट प्रचेपन केंड यह कहां पर थुमबा में देखो केरल में जिला है तिरुवनंत पुरम उसी का एक गाउं था थुमबा यहीं पे थुमबा गुमद रेखिये रॉकेट प्रिछेपन केंदर खोला गया इनको स्पार का गठन किया गया यहीं पे एक रॉकेट प्रिछेपन केंदर भी खोला गया थुमबा में तो भारत का सबसे पहला रॉकेट प्रिछेपण केंदर कहां पे खोला गया तो थुमबा केरल आप कह सकते हो ठीक है तिरुवनंत पुरम यानि केरल का एक जिला है तिरुवनंत पुरम उसी में थुमबा गाओं है वहाँ पे सबसे पहला rocket प्रिछेपन केंद्र खोला गया और इनको स्पार्गी का गठन भी कर दिया गया किसके अंतरगत परमाणू उल्जा विभाग करता गया देखो यहां से question एक तो यह बन गया अपने लिए कोश्चन यहां से एक बन गया कि पहला रोकेट प्रच्छेपन के इंदर कहां पे खोला गया थुमबा कौनसी जगए केरल में तो थुमबा केरल में केरल राजी के तिरुवन पुरम जिला के थुमबा में एक थुमबा भूमत रेखे रोकेट प्रच्छेपन के इंदर खोला ठीक है अब यहां पर देखो क्या होता है 9063 में यहां पर देख लेते हैं 9063 में 9063 में इसी थुम्बा भूमत रेखी रे रॉकेट प्रच्खेपॉर्ण जो केंदर है आपकर ठीक है थुम्बा भूमत रेखे रॉकेट प्रच्खेपॉर्ण केंदर से पहला सांडिंग रॉकेट पहला सांडिंग रॉकेट जिसका नाम काफी फेमेश वोश्चन यहां से नाई कपाचे तो भारत ने अपना पहला आई था था वो नाईक सिस्टी फिरी में और लिखा हुआ है यहां फीर लिखे देता हूं 90.'63 में भारत ने अपने सबसे पहला साउन्दिंग रॉकेट कब छोड़ा था 90.63 में यानि कब प्रशेपित किया तो भारत ने पहला साउन्दिंग लॉकेट नाई कपाचे 90.63 में प्रशेपित किया और question उचा जाएगा कहा से प्रशेपित किया तो थुमबा भूमद रेखे रोके प्रशेपर केंदर से प्रशेपित किया गया नाई कपाचे 90-63 तो भारत ने पहला sounding rocket लेकिन यह याद रखना क्योंगी भारत ने केबल क्या किया था इसको प्रशेपित किया था बागी नाई कपाचे बना तहां पे था नाई कपाचे भारत ने स्वेम नी बनाया था यह rocket बनाया था अमेरिका ने यह rocket अमेरिका ने बनाया था और अमेरिका भी देखना चाह रहा था कि भारत यह कर पाता है कर पाता है, तो अमेरीका ने दिया था कि शाहिड भारत देखते हैं कर पाता या नहीं कर पाता है तो अमेरीका ने एक नाई कपाचे सांड निंग रॉकल था इसको बना के दे दिया, तम winter को सबस्ते हैं है और के लाम से इसको जाना जाता है दो मैं on fine जाने तो अध्यूपड इत्लेया मैं कि तो नहीं कर साथ यहांं पर भी नहीं को मुझा में चुत्तारियल रॉकेट लॉंचिंग इस्टेशन ठीक है यह सब फुलफॉम है है तर्ण्स के नाम से भी जाना जाता है थुमबा भुमद रेखे रॉकेट प्रिछेपन के इंदर को तर्ण्स का फुलफॉम टी से थुमबा इसे एक्वेटोरियल आर से रॉकेट एल से लॉंचिंग और ऐसे क्या हो जाएगा इस्टेशन ठीक के नाम से भी जाना जाता है थुमबा भुमद रेखे रॉकेट प्रिछेपन केंदर था तो यहां पे और लिख देता हूं मैं भारत का पहला और रॉकेट प्रिछेपन केंदर कौन सा था तो यहां तक मेरे हिसाब से कोई दिक्तत नहीं होगी तो इनको सपार की स्थापना हो गई 1962 में अद्धेश बना दिया गया डाक्टर विक्रम सारा ठाइको ठीक है और यहीं पे आपका तर्स की भी स्थापना हो गई खारत ने पहला नाहीं कपाची में 1963 में जो मेरिका ने बनाया था ठीक है यह रॉकेट था एक साउंडिंग रॉकेट इसको भी लांच कर दिया इसको भी अंत्रिक्स में भेज दिया है तो इसके आगे कि अपन चर्चा करते हैं चलो देखो देखो अभी गठन किया था किसका इनको स्पार था देखो इसी का पूनरगठन इनको स्पार का पूनरगठन करके एक संस्था बनाएगे और एक संस्था बनाएगे इस रो तो इनको स्पारगाही पुनर गठन करके इस रो बनाया गया था इस रो ये बहुत ही महत्वुन यानि अगर अपन भारत की बागतर तो भारत की सबसे बड़ी अंत्रिक्ष संस्था के बारे में बागतरें इसका नाम आता है, इस रोग नाम आता है, सभी लोगों ने सुना होगा, तो इस रोग के बारे में इन चर्शा कर लेते हैं, इस रोग, इसका घठन कव वह था? ये हुआ था, पंदरा अगस्थ Ass previous इस रोग का घठन किया गया। इस रोका बेटन किया है, इसके फुल्पॉंग के बारे में चर्चा कर लेते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजेशन इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजेशन ठीक है, तो इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाईजेशन इस रोका फुल्पॉंग में हिंदी में भी लिख लेते हैं इसको भार्तिय, अंतरिक्ष, अनुसंधान ठीक है, तो भार्तिय, अंतरिक्ष, अंधान, संधान भारत की सबसे बड़ी अंतरिक्ष रिसर्च और्गनाईजेशन इसका full home काफी बार पूछा गया एक Indian Space Research Organization भारती अंद्रिक चंसंधान सलगट है अब इसके बारे में अगर अपन बात करें तो देखो इसका एक धे बात बनाया गया धे बात तो धे बात तो क्या है इसका मानो की सहायता के लिए अंद्रिक चंस पुराज जोगी की इसका मुख्यालाय याद रपना पड़ेगा आपनों को मुख्यालाय कहां पर है इसका तो इसका जो मुख्यालाय है वो बंगलौर में बंगलौर तो इसका मुख्याले बंगलौर में तो इनकोस पारगाई पोनल गठन करके शुरू बनाया गया 15 अगस्त 1969 को इसका अगठन किया गया इंडियन इस्पेस रिसर्च और्गनाइजेशन ठीक है तो भारतिय अंत्रिक्ष अंसंदान संगठन के नाम से जाना अब इसके बात कर लेते हैं इसके प्रथम अध्यक्ष तो यहां पर बात करते हैं इस रों के प्रथम अध्यक्ष तो प्रथम अध्यक्ष वही रहे इसके जो इनको स्पार्केत हैं डॉक्टर विक्रम सारा भाई तो डॉक्टर विक्रम सारा भाई को इसका पहला अध्यक्ष बनाए गया इन ही को कहा जाता है भार्थम अंत्रिक्ष प्रथयोगी का जनक के नाम से भी इनको जाना जाता है कौन डॉक्टर विक्रम सारा भाई को प्रथम अध्यक्ष थे किस से इस रोके इस दो के अगर वर्तमान में आप बात करो तो अभी टोटल दस अडेक्श हो चुके हैं अगर के सिवान को भी सामिल कर लिया जाए तो के सिवान दस वी अडेक्श है पहले कौन थे डॉक्टर विक्रम सारा भाई थे इनके बारे में आपको मैंने वहां पर कोड़ी से जानतारी दी थी पीछे ये एहम्दाबाद गुजराद के थे एहम्दाबाद एहम्दाबाद गुजराद के रहने वाले थे डॉक्टर विक्रम सारा भाई का जन्म एहम्दाबाद गुजराद में हुआ था बाती उनको क्या बोला जाता है उनको कहा जाता है भारती ए अंतरिक्ष्ट प्राध्योग की का जनक पहले भी बता जुबा हूं काफी important question है MPPSC में भी पूछा गया था इस वाद भारती अंतरिक्ष्ट प्राध्योग की का जनक किसे कहा जाता है डाक्टर वित्रम सारावाई को एहंदावाद गुजरात के थे पहले अध्यक्ष थे इस रोगी इस रोग भारत की सबसे वड़ी अंत्रिक्ष एजेंसी है सबसे वड़ी अंत्रिक्ष शंस्ता की बात करेंगे तो इस रोग है इसके बाद एको डाक्टर वित 1972 में अध्यक्ष वने थे, 1972 से 1984, यानि लगभग 14 वर्ष, तक 37 भवन रहे इस रो के अध्यक्ष, यानि सबसे अधिक समय तक इस रो के अध्यक्ष कौन रहे? तो सबसे अधिक समय तक इस रोगें देख स्कॉन रहा है सतीज धवन अब ये ठे कहां के तो यहां लिख लेते हैं अपन ये ठे स्री नगर और आपको सभी को पता हुआ स्री नगर कहां पढ़ता है जम्मु पस्मीर तो स्री नगर जम्मु पस्मीर के जो सतीज धवन थे 1972 से लेके 1984 तक यानी सबसे अधिक समय तक इस रोगें देख स्कॉन रहे सतीज धवन पहले अधिक स्कॉन के डॉक्तर विक्तरम सारावाई जिनको भार्केंद्रिक्स प्राध्योगी का जनक कहा जाता है ठीक है यह तीसरे थे 1972 से लगभग 1984 तक रहे सतीज धवन सबसे अधिक समय तक इस रोगें देख रहे हैं सतीज धवन अब इसके बाद यह तीसरे नमबर के थे टोटल दस हुए हैं इसके बाद बरतमान में जो हैं सभी लोग इनको जानते हों दसवे नमबर के के सिवान के सिवान काफी फेमस रहे हैं के सिवान तो के सिवान की अगर अपन बात करें आप में तो के सिवान हैं कहां से यह कन्या कुमारी कन्या कुमारी जिले के गाउमें इंका जनुब हुआ था कन्या कुमारी सभी को पता होगा कहा बढ़ता है तमिल नार्डू में तो तमिल नांडू राज के कन्याकुमारी जिले के गाउं में इनका जनुग हुआ था के सिवन का और इनका ये कोश्चन आता है रॉकेट मैं के नाम से जाने जाते हैं ये रॉकेट मैं तो के सिवन को रॉकेट मैं कहा जाता है तमिल नांडू के कन्याकुमारी जले के गाउं में का जनुग हुआ था ये वर्तमान अध्यक्ष है याद रखना वर्तमान अध्यक्ष तो वर्तमान अध्यक्ष कौन है इस रोका इस रोके वर्तमान अध्यक्ष के सिवन है कन्याकुमारी जले के गाउं में का जनुग हुआ था रॉकेट मैं के नाम से जाने जाते हैं अभी काफी चर्चा में रहे हैं आपको पता होगा अध्यक्ष कमिसन चंद्रीआन बुक्त्य यहां पर लिगरेते हैं चंद्रीयान बुक्त्य में अभी हालबी में चंद्री अध्यक्ष 2019 मां है जो भेजा ग़्या था चंद्रीयानStziękuję के कावर्ण चर्चा में रखे इसलिए यहाँ से कोश्चन आ सकता है चंद्रिया फिर्टी पूरी चर्चा करेंगे तब फिर से इनकी बात होगी लेकिन यहाँ पे इतना याद रखना वर्तमान में कौन है के सिवान है कंडिया कुमारी से तमिल अंडू राजके कंडिया कुमारी जिले के जान हुआ था यह कोश्चन काफी जादा फेमस है याद रखना रॉकेट मैं के नाम से किसको जाना जाता है के सिवान को जो वर्तमान अद्यक्ष है किसके किस रोपे तो यह दसवे अद्यक्ष है पहले गौन थे बिक्तरम सारावाई सबसे अधिक समय तक कौन रहे सतीज ध जच्विनी घुरुप पे मिसन नहीं भेज पाया ठीक है तो अगर यह भेज लेता भारत सफलता पूरवक अगर यह लेंड कर जाता इसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे तो भारत पहला देश बनता लेकिन यह नहीं हो पाया ठीक है तो चंद्यान गुत्तिय के कारण का बात कर रहे थे 1969 तक तो 1969 तक जो इस रो था वो किसके अंतर गता रहा था परमाण उर्जा गुवाग के अंतर गता रहा था अब एक थोड़ी सी बात अपन और करते हैं इस पे देखें परमाणू उर्जा विभाग के अंतर का थीक इसको रखा गया था अभी इस रोग को रखा गया था लेकिन 1972 में याद रखना काफी थे में सोशन है अंतर रिक्ष विभाग वा अंतर रिक्ष आयोग का गठन किया गया 1972 में अंतरिक्ष विभाग वा अंतरिक्ष आयोग का गठन किया गया और इसी के तहित एक स्वायत सासी संस्था के रूप में इस रोग को रखा वे था तो अभी अगर अपन चर्चा करेंगे तो इस रोग किसके अंतर रखाता आता है कौन इस रोग यह जिए पहले परमानुन वजा वाग के अंतर रखाता था लेकिन क्यूंग इस को विखास करने के लिए बहुत सारे संसादन पैसे वगए ख्याया क्याव इसके आगे की चर्चापन अगली क्लास में करेंगे ठीक है तो अच्छे से नोट्स बनाए और सारी चीजें आपको बहतरीन तरीके से प्रवाइड करवाई जाएगी कहीं से कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा आपको मेरे इसाब से बाकी फिर आपका सोचना है मैं अपनी तर करेंगे थूड़ मारे प्रव माझे वीजेड़ नहीं हो Ոत natural्के ओर कष्चे सकती अपको नहीं एचर कर रापको से शोप्र प्रवाई एंपको नहीं है wipes क Adapt 7 आपको से नहीं है